So hello guys, welcome back to my channel अर्थशास्त्र की नगरी। सो गाइस, जैसे कि आपने थंबनेल के अंदर देख ही लिया है, जी हाँ, हम बात करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के economics के एक और प्रैक्टिस पेपर के सॉल्यूशन के रिगार्डिंग। इससे प्रीवियस मैंने आपको जो है तीन से चार पेपर ऑलरेडी करा चुका हूँ। CBSE का ऑफिशियल sample paper करा चुका हूँ, प्रैक्टिस पेपर करा चुका हूँ, एडिशनल प्रैक्टिस पेपर करा चुका हूँ। चार से पाँच मैंने economics के economics के हिंदी में वो भी sample paper को कंप्लीट विद डिटेल मैं जो है सॉल्व्ड करा चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मेरे भाई प्लेलिस्ट में जाकर आप उन वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इन क्वेश्चनों की एग्ज़ाम में आने की जो पॉसिबिलिटी है वो कहीं ज़्यादा है। तो आज हम जो है एक और प्रैक्टिस पेपर को जो है सॉल्व करने वाले हैं। तो बिना बकवास किए मुद्दे को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। क्वेश्चन नंबर वन के अंदर कहता है कि जो चालू खाता होता है, जो भुगतान शेष की संरचना के अंतर्गत जो भुगतान संतुलन जो होता है उसके लेन देन को वर्गीकरण करने के लिए खातों के दो मुख्य श्रेणियां कौन-कौन सी होती है। मतलब बेसिकली ये आपसे पूछ रहा है कि चाल, चाल भुगतान शेष के अंदर जो है कितने तरीके के खाते होते हैं। तो भुगतान शेष के अंदर दो तरीके के खाते होते हैं, एक होता है चालू खाता और एक होता है पूंजी खाता। तो एक और तीन जो है इसका करेक्ट आंसर है, तो गा जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है जी, इसके ऊपर क्वेश्चन गारंटीड है, एग्जाम में आना ही आना है। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में कहता है निम्नलिखित में से कौन सी मद किसी देश की मुद्रा की पूर्ति में शामिल नहीं होती है। नहीं उसने पूछा है, तो विदेशी मुद्रा की मांग और अच्छा सॉरी उसने पूछा है मुद्रा की पूर्ति में शामिल नहीं होती है। जैसे इसके आपके घटक होते हैं, आ, क्या कहते हैं आपका एम वन होता है, एम टू होता है, एम थ्री होता है, एम फोर होता है, कई तरीके की जो है, कई तरीके की जो है आ, घटक होते हैं। तो कह रहा है इनमें से कौन सी मद किसी देश की मुद्रा की पूर्ति, मुद्रा की पूर्ति जो है आ, उसमें शामिल नहीं होती है। तो पहले कहता है मांग जमाएं, फिर कहता है आ, सिक्के तथा करेंसियां, और फिर ये कहता है सावधि जमाएं, और फिर ये कहता है उपरोक्त सभी। तो अभी हम फिलहाल हमारे सिलेबस के अंदर केवल एम वन है, ठीक है, हमारे सिलेबस के अंदर अभी केवल एम वन है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग मांग जमाएं और ये शामिल होते हैं, सावधि जमाएं जो हैं वो शामिल नहीं होती है, ठीक है। तो गा जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद कहता है विदेशों को उपहार तथा प्रेक्षण दर्ज किया जाता है। विदेशों को उपहार दिया है, ठीक है, और विदेशों में प्रेषण करने जा रहे हैं, घूमने फिरने जा रहे हैं। तो देखिए बहुत ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे। हमने विदेशों को उपहार दिया, पहली बात तो पैसा जा रहा है, ठीक है, तो पैसा जा रहा है तो जब भी पैसा जाता है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि जब जा रहा है तो डेबिट साइड, आ रहा है, आ रहा है तो क्रेडिट साइड, तो पैसा तो जा रहा है मेरे भाई, तो जा रहा है अगर, जा रहा है अगर तो क्रेडिट वाले ऑप्शन तो हटा ही दीजिए, तो ना गा खा हो सकता ना गा हो सकता, इसको तो हटा ही दीजिए क्योंकि क्रेडिट लिखा हुआ है। अब बचे दो ऑप्शन, का और घा। तो भाई पैसा जा रहा है और एक पक्षीय हस्तांतरण है, ये चालू खाते का घटक है, इसलिए का जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, घा इसका नहीं होगा क्योंकि विदेशों को उपहार पूंजी खाते का घटक नहीं होता है। आ रहा है पैसा तो क्रेडिट साइड, जा रहा है तो डेबिट साइड। इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे ही आएंगे, प्लीज़ इसको बहुत अच्छे से कीजिएगा। बैलेंस ऑफ पेमेंट की separate one short video, long video, short video, एक एक चीज़ मैंने जो है अभी परसों भी वीडियो डाली थी बैलेंस ऑफ पेमेंट की, प्लीज़ उस वीडियो को बहुत ही अच्छे से देख लीजिए और इसको प्रिपेयर कर लीजिएगा। इसके और मैं एक और क्वेश्चन दे रखा है, इसके और मैं एक और क्वेश्चन दे रखा है कि वस्तुओं के निर्यात की वस्तुओं के आयात पर अधिकता क्या कहलाती है। निर्यात ज़्यादा है वस्तुओं के आयात से तो उसको क्या कहते हैं, वस्तुओं का, वस्तुओं का और सिर्फ वस्तुओं का, ठीक है। तो वस्तुओं का निर्यात ज़्यादा है वस्तुओं के आयात से तो उसको कहते हैं व्याप-, अ, उसको कहते हैं, देखो कह रहा है भुगतान शेष में अतिरिक्त और लिखा हुआ है व्यापार शेष में अतिरिक्त, ना तो, ना तो और का और ना ही खा, और फिर दे रखा है, आ, या तो का या तो खा। उसने सिर्फ बात करी है, उसने सिर्फ बात करी है वस्तुओं की। देखिए भुगतान शेष के अंदर, भुगतान शेष के अंदर वस्तुओं का, सेवाओं का एक पक्षीय और पूंजीगत लेन देन होते हैं। तो वस्तुओं को कौन रिकॉर्ड करता है, वस्तुओं को रिकॉर्ड करता है व्यापार शेष, चालू खाते का एक घटक होता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो खा है, ठीक है, खा जो है इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है जी, खा जो है इसका करेक्ट आंसर है, ये हो जाएगा इसका आंसर। उसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर में कहता है, क्वेश्चन नंबर फोर में कहता है कि समायोजन लेन देन भुगतान शेष संतुलन में संतुलन बनाने के लिए किए जाते हैं। समायोजन लेन देन एक होती है स्वप्रेरित मदे और एक होती है समायोजन मदे। ये कथन ठीक है, ये कथन बिल्कुल ठीक है। समायोजन लेन देन भुगतान शेष के अंतर्गत वह लेन देन होते हैं जो स्वायत्त लेन देनों के कारण उत्पन्न असंतुलन को समाप्त करने के लिए किए जाते हैं, ये भी ठीक है। दोनों ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट लिखे हुए हैं। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ये कि कथन का और कथन, कथन वन और कथन टू दोनों जो हैं आपके सत्य हैं, ठीक है।
ऑप्शन जो है मेरे भाई बहुत ही ज़्यादा ध्यान से आपको देखने हैं कहाँ लिखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे सीरियल जो है ऐसा नहीं है कि पहले ही ऑप्शन सत्य वाला है, सीरियल ऊपर नीचे हुए हुए हैं, तो आपको इसको बहुत ही अच्छे से देखना होगा कि कहाँ पे क्या ऑप्शन है। समग्र मांग, समग्र मांग की वृद्धि किस चीज़ से होगी, मांग में वृद्धि कब होती है, ये आपको यहाँ पे बताना है। समग्र मांग में, समग्र मांग के घटक क्या होते हैं, C plus I plus G plus X minus M, ये समग्र मांग के घटक होते हैं। तो इसमें से देख लीजिए क्या क्या घटक आपको दे रखे हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है नगद आरक्षित अनुपात में वृद्धि। अगर नगद आरक्षित अनुपात में वृद्धि का मतलब होता है C R R, C R R में वृद्धि, तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि सी आर आर होती क्या है, तो ही आप इसको बता पाओगे, ठीक है। आ, सी आर आर का मतलब, सी आर आर आपको पता होना चाहिए, एस एल आर आपको पता होना चाहिए, repo rate, reverse repo rate, सीमांत आवश्यकता, ये सारी टर्म्स आपको जो है, ये सारी टर्म्स आपको जो है पता होनी चाहिए। जब आपको पता होगी तो ही आप इसको जो है बता पाओगे, ठीक है। तो भाई ये तो होता है सी आर आर जो आर बी आई के पास रखना पड़ता है, ठीक है। तो उसमें वृद्धि हो रही है, इससे वाणिज्य बैंकों के पास पैसे कम होंगे और वो लोन नहीं दे पाएगा, लोन नहीं दे पाएगा तो लोगों के पास पैसा नहीं जाएगा, लोगों के पास पैसा नहीं जाएगा तो वो डिमांड नहीं कर पाएंगे। ये ऑप्शन तो हटा दीजिए। आरबीआई द्वारा सरकारी प्रतिभूतियों की बिक्री, प्रतिभूतियों की बिक्री करेगा तो वाणिज्य बैंक अगर उसको खरीदना चाहता है तो खरीदने के लिए पैसे देने पड़ेंगे, और अगर खरीद लिया उसने पैसे दे दिए तो वाणिज्य बैंकों के पास पैसे कम हो जाएंगे, पैसे कम हो जाएंगे, और अगर पैसे कम हो गए तो वो लोन नहीं दे पाएगा, लोन नहीं देगा एक पाएगा तो लोगों के पास पैसे नहीं आएंगे, लोगों के पास पैसे नहीं आएंगे तो डिमांड नहीं होगी। बैंक दर में वृद्धि, बैंक दर क्या होती है आपको पता होना चाहिए, रेपो रेट और बैंक दर क्या होती है, जिस रेट पे आरबीआई लोन देता है। तो अगर वृद्धि हो रही है तो इसमें भाई फिर ज़्यादा ब्याज देना पड़ जाएगा वाणिज्य बैंकों को, जिसकी वजह से कम पैसा बचेगा। तीनों ही ऑप्शन गलत दे रखे हैं, तो इसका जो आंसर है वो होगा इनमें से कोई भी नहीं, क्योंकि तीनों ऑप्शन से डिमांड घटेगी बढ़ेगी नहीं, ठीक है जी। अच्छा, इसके और मैं एक और क्वेश्चन दे रखा है, कहता है कि कहता है कि एमपीसी, यदि एमपीसी एमपीएस से अधिक है तो गुणक का मूल्य क्या होगा। देखिए कह रहा है एमपीसी जो है वो बड़ा है एमपीएस से, ठीक है, मतलब कि दोनों का जोड़ जो है आपको ये पता होना चाहिए, दोनों का जोड़ जो है, दोनों का जोड़ जो है वो वन होता है। तो एमपीसी कब अधिक होगा, मतलब जब जीरो पॉइंट छः होगा और ये जीरो पॉइंट चार होगा। क्या क्या सरकमटेंसेज होगी, ये सरकमटेंसेज क्रिएट होंगी इसके अंदर। देखिए ये सरकमटेंसेज जो है, ये सरकमटेंसेज जो है छः सात आठ नौ, छः सात आठ नौ एंड ये ये सरकमटेंसेस जो है वो क्रिएट होगी जब एमपीसी, जब एमपीसी बड़ा होगा एमपीएस से, ठीक है। तो के की वैल्यू पूछ रहा है, के की वैल्यू क्या होगी। तो के का फॉर्मूला क्या होता है, के का फॉर्मूला क्या होता है, वन अपॉन में एमपीएस, इससे लगा लीजिए चाहे आप, ठीक है। तो मैं पहले वाले लगा के देखता हूँ जीरो पॉइंट फोर, तो जीरो पॉइंट फोर जब मैं लगाऊंगा तो ये मेरा आंसर कितना आ रहा है, ये आएगा मेरा आपका दो दूनी चार, two point five, two point five आ रहा है मेरा आंसर। एक और लगा के देख लीजिए, जीरो पॉइंट तीन भी लगा के देख लीजिए। तो जीरो पॉइंट तीन जब लगाऊंगा तो ये आएगा आपका तीन आएगा आंसर। एक, एक और लगा लीजिए, जीरो भी लगा लीजिए, जीरो पे तो नॉट डिफाइन आता है, मतलब, अ, एक और लगा लीजिए, चलो, अ, जीरो पॉइंट टू लगा लीजिए, तो आंसर कितना आएगा, आंसर आ रहा है पाँच, मतलब आंसर बढ़े जा रहा है, ढाई तीन पाँच, आंसर बढ़े ही जाएगा। तो मतलब आंसर जो है लिखा है दो से कम आएगा, दो के बराबर आएगा, पाँच के बराबर आएगा या दो से अधिक आएगा। तो हमारा आंसर जो है हर केस में दो से अधिक आ रहा है, तो ये जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन तभी हो सकते हैं, ये क्वेश्चन तभी हो सकते हैं जब आपको सारे फॉर्मूले बहुत अच्छे से पता है। इसकी सेपरेट वीडियो मैंने बना रखी है पूरी टी आर जैन के एक एक क्वेश्चंस की, प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए अच्छे से। अगली बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छः की। क्वेश्चन नंबर छः की अगर हम बात करते हैं, वस्तुओं का आयात दे रखा है, निर्यात दे रखा है, शिपिंग दे रखी है, यात्रा पर्यटन इत्यादि, ब्याज लाभ लाभांश, एक पक्षीय हस्तांतरण। कहता है उपरोक्त सूचना के आधार पर, उपरोक्त सूचना के आधार पर व्यापार शेष का मान जो है वो क्या होगा। व्यापार आपको पता होना चाहिए कि व्यापार शेष जो है वो क्या होता है। बेटा व्यापार शेष केवल, व्यापार शेष केवल और केवल वस्तुओं का निर्यात और वस्तुओं का आयात का अंतर होता है। तो आपको इसमें से इसको डिडक्ट कर देना है, इसमें से इसको डिडक्ट कर देना है, तो माइनस का सिक्सटी जो है निर्यात माइनस आयात होता है, ठीक है। तीन सौ चालीस में से चार सौ को आप डिडक्ट कर दोगे, माइनस का सिक्सटी जो है आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। और हलवा क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना इसके अंदर आपको। उसके बाद कहता है कि, अ, दो कथन दे रखे हैं, हमें बताना है कि दोनों सही है या गलत है। भारत में सी आर आर और एस एल आर वाणिज्य बैंकों के द्वारा जो है निर्धारित की जाती है, तो कथन वे तो गलत है क्योंकि ये तो आर बी आई डिसाइड करता है। किसी वाणिज्य बैंक की जो द्वितीयक जमाएं होती हैं, सदैव द्वितीयक जमाएं जो होती हैं सदैव प्राथमिक जमा से जो है कम होती है। तो द्वितीयक, पहले तो आपको प्राथमिक जमा और द्वितीय जमा क्या होती है ये आपको जो है पता होना चाहिए। प्राथमिक जमाएं वो होती हैं जो कस्टमर फर्स्ट टाइम पैसे करता है, और द्वितीयक जमा जो वो लोन से क्रिएट होती है उसको कहते हैं द्वितीयक जमा, ठीक है।
तो जैसे मान लीजिए प्राथमिक जमा एक हज़ार है, ठीक है, अब इसमें से ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट ब्याज रख दिया बैंक ने, अस्सी लोन दे दिया, तो ये जो अस्सी है ये होती है द्वितीयक जमा, ये होती है गौण जमा। प्राथमिक कितनी थी? हज़ार या सौ मान लीजिए, प्राथमिक सौ थी, बीस रिजर्व में रखा, बाकी अस्सी जो है, बाकी अस्सी जो है लोन में दे दिया, तो प्राथमिक से हमेशा कमी रहेगी, ठीक है। फिर मान लीजिए अस्सी इधर आया, फिर अस्सी का बीस परसेंट, अस्सी का बीस परसेंट, फिर सौ, फिर सोलह रुपये रखे रहेंगे, फिर चौंसठ रुपये लोन में, तो हमेशा कम रहेगा, ये भी ठीक है। कथन वन गलत है, कथन टू ठीक है, ठीक है। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा का, कि पहला वाला तो गलत है, दूसरे वाला जो है वो ठीक है जी। एक इसके ऑप्शन में दे रखा है, एक और देख लेते हैं क्या है। कहता है केंद्रीय बैंक जो है सरकार के बैंकर के रूप में, वित्तीय सलाहकार के रूप में कार्य करता है, बिल्कुल ठीक है जी, काम करता है। सरकार बैंकों तथा आम जनता से आंतरिक ऋण लेती है। सरकार किससे लेती है? सरकार किससे लेती है? सरकार जो है, सरकार जो है आ, एक तो लिखा है बैंकों से और लिखा हुआ है आम जनता से, क्या लेती है? आंतरिक ऋण लेती है, ठीक है। देखो अब, अब यहाँ पे बोलेंगे, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि यार ज-, सरकार जो है, सरकार जो है आ, लोन हाँ, जनता से कैसे लेती है? चलो बैंकों का तो समझ में आता है, बैंकों से लेती है, लेकिन जनता से कैसे लोन लेती है, तो ये बच्चों को समझ नहीं आएगा, ठीक है, कि भाई जनता से जो है, जनता से जो है वो किस तरीके से लोन लेती है। और लिखा हुआ है यहाँ पे इंटरनल, आंतरिक ऋण लेती है। आंतरिक का मतलब हो गया इंटरनल। देखो एक होता है पब्लिक डेट, एक होता है डिबेंचर, एक बॉन्ड्स, कई सारी चीज़ें होती है, ये सब लोन के टाइप्स होते हैं, ठीक है, जो कि जनता से ही लिए जाते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पे तो लिखा बिल्कुल ठीक है, सरकार बैंक से भी लेती है, जनता से भी लेती है, हर सबसे लेती है, ठीक है, दोनों ठीक है, लेकिन इस रीज़न का इससे कोई लेना देना नहीं है। अस-, ऊपर जो असर्शन दे रखी है, तो इसका जो आंसर है वो ये होगा का कि ये भी ठीक है, दे-, दे-, है, अ, रीज, अच्छा ये नहीं होगा इसका, सॉरी, अ, अभी ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, और इसकी सही व्याख्या है, ये भी नहीं होगा इसका। हमें इसका लिखना है कि आ, ये इसका आंसर है, सॉरी ये यहाँ पे जो है अभिकथन और कारण, अभिकथन ए और कारण आर, अभिकथन ए की सही व्याख्या नहीं है। हाँ, इसका यही आंसर होगा बेटा। ये थोड़ी प्रिंट थोड़ी वो है, यहाँ पे, यहाँ पे ये आएगा कि अभिकथन और कारण दोनों सही हैं। ये यहाँ पे ये वर्ड आएगा, यहाँ पे अभिकथन और कारण दोनों सही है, लेकिन कार-, कारण जो है ना वो अभिकथन की सही व्याख्या जो है वो नहीं कर रहा है, ठीक है। ये यहाँ पे आएगा, का ही इसका आंसर होगा। ये ठीक है, ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, दोनों ठीक है, लेकिन ये इसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन जो है वो नहीं दे रहा है। ये इसका जो है आंसर हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है उसके, वहाँ ऑप्शन में सही से नहीं लिखा हुआ है उसने। उसके बाद कहता है कि वस्तुओं और सेवाओं का आयात विदेशी मुद्रा की मांग को दर्शाता है। वस्तुओं और सेवाओं का आयात, मुझे दूसरे देशों से वस्तु खरीदनी है, मुझे दूसरे देश से सेवा खरीदनी है, तो मैंने बोला जब भी मुझे दूसरे देशों में कुछ खरीदना होगा तो मुझे विदेशी मुद्रा की मांग होती है, ठीक है बिल्कुल। और जब फिरंगियों को कुछ खरीदना होता है तो पूर्ति होती है, ठीक है, ये मैंने आपको बताया। वस्तुओं सेवाओं का आयात विदेशी विनिमय अंतर्प्रवाह को दर, अंतर्प्रवाह को दर्शाता है, तो इससे तो विदेशी मुद्रा जाएगी, ये गलत दे रखा है, ठीक है। अभिकथन ठीक है, अभिकथन ठीक है, कारण जो है वो गलत दे रखा है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा, इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ये, अभिकथन ठीक है लेकिन कारण गलत है। अंतर्प्रवाह नहीं होता, बाह्य प्रवाह होता है, पैसे जाता है। अंतर्प्रवाह का मतलब होता है पैसे का आना, बाह्य का मतलब होता है उसका जाना, ठीक है। उसके बाद कहता है उचित विकल्प का चयन कर रिक्त स्थान ए बी सी को भरिए। यहाँ भुगतान शेष के घटक दे रखे हैं, यहाँ पे दे रखा है, देखिए यहाँ पे आएगा वस्तुओं का व्यापार, यहाँ पे निर्यात आएगा, वस्तुओं का निर्यात आएगा, वस्तुओं का आयात आएगा, सेवाओं का व्यापार शुद्ध कारक आए, और यहाँ पे हमें फिलअप करना है हस्तांतरण, यहाँ पे ए बी सी में क्या आएगा ये आपको फिलअप करना है। पहले वाले में तो वस्तुओं का निर्यात आएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। वस्तुओं का निर्यात तो देख लीजिए, पहले वाले में वस्तुओं का निर्यात आएगा, पहले यही देख लो वस्तुओं का निर्यात कहाँ का लिखा है। ये ऑप्शन तो मैं हटा देता हूँ और ये भी ऑप्शन मैं हटा देता हूँ क्योंकि यहाँ पे वस्तुओं का निर्यात लिखा हुआ ही नहीं है, ठीक है। वस्तुओं का निर्यात पहले में तो यही आएगा, ये तो फिक्स है, ठीक है। अब, अब यहाँ पे आप देखिए बी, बी पहले हम देखते हैं बी में क्या लिखा हुआ है। बी ऑप्शन में एक उपहार लिखा हुआ है, उपहार, प्रेषण, सहायता, अनुदान, और यहाँ लिखा हुआ है शुद्ध गैर कारक आय, ठीक है। फिर यहाँ सी में लिखा है उपहार प्रेषण, तो देखिए यहाँ पे हस्तांतरण भुगतान कौन-कौन से होते हैं ये आपको पता होना चाहिए। तो हस्तांतरण भुगतान कौन-कौन से होते हैं, हस्तांतरण भुगतान सी पे लिखा हुआ है, तो यहाँ पे बेटा ये ए में आएगा, ये, ये हस्तांतरण भुगतान है, और बी में आएगा शुद्ध गैर कारक आय, तो खा जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये।
उसके बाद कहता है कि एक अर्थव्यवस्था के अंदर जो है ना, एक अर्थव्यवस्था के अंदर जो है, एक अर्थव्यवस्था में आय 6000 करोड़ से बढ़कर, बढ़कर 5000 करोड़ हो जाती है। तो ये तो बढ़कर कहीं तो घट गई हो गई ना। परिणाम स्वरूप उपभोग व्यय, यहाँ बेटा थोड़ी भी यहाँ भी मिस्टेक है, क्योंकि यहाँ अगर बढ़कर लिखा हुआ है तो उपभोग भी बढ़कर 4000 से 46 करोड़ हो गया। इस स्थिति में सीमांत उपभोग प्रवृत्ति जो है वो क्या होगी? आ, यहाँ बेटा यहाँ पे जो है ये छः नहीं, यहाँ पाँच नहीं आएगा क्योंकि, क्योंकि उसने बढ़कर लिखा हुआ है, ठीक है, जो उसने बढ़कर लिखा हुआ है। तो यहाँ पे जो है आप फिलहाल मान लीजिए अगर मैं आठ ले लेता हूँ अभी फॉर एग्जांपल के लिए, मैंने यहाँ पे मान लिया यहाँ पे आठ है, या तो सात होगा, आठ होगा, नौ होगा, छः से ज़्यादा ही होगा डिजिट, ठीक है। तो आपको एमपीसी का फॉर्मूला पता होना चाहिए। एमपीसी का फॉर्मूला क्या होता है? डेल्टा सी अपॉन में डेल्टा वाई, ठीक है। तो डेल्टा सी कितना हो जाएगा? चा-, चार हज़ार से छियालीस सौ हो गया, तो छियालीस सौ में से चार हज़ार को घटा दीजिए छः सौ, और आठ हज़ार में से इसको घटा दीजिए छः हज़ार को दो हज़ार, ठीक है, दो जीरो से दो जीरो काट दीजिए, सिक्स अपॉन में ट्वेंटी, और इसको काट दीजिए जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट, यहाँ जीरो लगा दीजिए तो यहाँ आ गया जीरो पॉइंट तीन। तो जीरो पॉइंट तीन तो यहाँ कोई ऑप्शन ही नहीं है, मतलब यहाँ पे आठ हज़ार जो है, यहाँ पे आठ हज़ार जो है वो नहीं आने वाला है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे स-, अगर मैं यहाँ सात हज़ार ले लूँ, ए, मैं अगर यहाँ, मैं यहाँ देखता हूँ अगर यहाँ सात हज़ार होता तो यहाँ पे कितना आता बेटा, नीचे एक हज़ार आता, नीचे एक हज़ार आता, तो यहाँ पे हो जाता आपका, अ, दो जीरो से जो दो जीरो कट जाते तो सिक्स अपॉन में टेन हो जाता। हाँ यहाँ पे बेटा यहाँ पे आएगा, यहाँ पे जो है यहाँ सात हज़ार आएगा, सात हज़ार, ठीक है, के आय जो है बढ़कर छः से सात हज़ार हो जाती है, तो उपभोग इतना हो जाता है। तो उपभोग में कितना चेंज आया, छः सौ का, आय में कितना चेंज आया, एक हज़ार का, टू जीरो से टू जीरो काट दीजिए, सिक्स अपॉन में ten and it will be zero point six, zero point six हो जाएगा बेटा। तो सिक्स अपॉन में छः सौ यहाँ लिख दीजिए, छः सौ अपॉन में वन थाउजेंड, छः सौ कैसे आया, छियालीस सौ में से इसको घटा दीजिए, और हज़ार कैसे आया, मैं कह रहा हूँ यहाँ सात हज़ार है, इसको इसमें से डिडक्ट कर दीजिए, दो जीरो से दो जीरो तो जीरो पॉइंट सिक्स आ जाएगा, छः बटा दस जीरो पॉइंट सिक्स होता है, तो खा जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जी, ठीक है। ये तो हो गए आपके समष्टि के एमसीक्यू। अब हम बात करते हैं, अब हम बात करते हैं बड़े क्वेश्चंस के रिगार्डिंग। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह में कहता है कि ये कहा गया है कई केंद्रीय तथा राज्य करों के सम्मेलन से व्युत्पन्न एक एकल कर जिसे जीएसटी का नाम दिया गया है, एक साझा राष्ट्रीय बाजार की सुविधा प्रदान करेगा। क्या आप इससे सहमत हैं? अपने उत्तर के औचित्य की पुष्टि कीजिए। इस क्वेश्चन के अंदर बेटा आपको जो है बेसिकली जीएसटी के बारे में पूछा गया है कि जीएसटी क्या होता है पहले आपको इसको बताना है, कैसे ये जो है एक एकल कर है, ठीक है, और इसके फ़ायदे आपको बताने हैं, ठीक है, इसके नुकसान आप बता सकते हो कि क्या ये ठीक है, या तो फेवर में बताना है या अगेंस्ट में बताना है कि क्या ये चीज़ ठीक है, क्या ये बात गलत है। तो फिलहाल आपको फेवर में बताना है क्योंकि जीएसटी एक एकल कर टैक्स है, सभी के लिए इक्वल का टैक्स है, हर स्टेट के अंदर सबको इक्वल का टैक्स लगता है। फेवर में अर्थ आप किसका बताएंगे, इसका अर्थ बताएंगे और इसके फ़ायदे आपको बताने हैं कि जीएसटी लगाने के क्या क्या आपको लिखना है कि हाँ मैं इस कथन से जो है सहमत हूँ, और फिर उसके फ़ायदे बताने हैं कि भाई इसके ये फ़ायदे हैं। सपोर्ट मटेरियल में आप जीएसटी के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ सकते हो, ठीक है। उसके बाद कहता है आ, निम्नलिखित कथन सत्य है या असत्य, कारण सहित बताइए। आय की असमानता को कम करने के लिए कराधान एक प्रभावी उपकरण होता है। आय की असमानता पहले तो आपको पता होना चाहिए कि अमीरों की कुछ और इनकम है, गरीबों की कुछ और इनकम है। अब उसको ठीक करने के लिए अमीरों पे टैक्स लगाए जाते हैं, गरीबों को सब्सिडी दी जाती है। तो कथन बिल्कुल ओके है, लिखना है आपको। राजस्व घाटा तब बढ़ जाता है जब सरकार विभिन्न राष्ट्रों को दिए गए ऋणों की वसूली करने में विफल रहती है। ये कथन गलत है क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए राजस्व घाटा क्या होता है, ठीक है। जब तक आपको ये नहीं पता होगा कि राजस्व घाटा क्या होता है तब तक आप इसको नहीं बता सकते। राजस्व घाटे में लोनों का कोई लेना देना नहीं होता है, ये वो पूंजी होती है, पूंजी व्यय, पूंजीगत व्यय होते हैं, पूंजीगत प्राप्तियां होती हैं। ये जो यहाँ लिखा हुआ है ये पूंजीगत प्राप्तियां हैं, ठीक है। तो उसका इससे कोई लेना देना नहीं है, तो भाई ये गलत है। क्यों गलत है वो आपको मैंने बता दिया, क्योंकि ऋणों का राजस्व व्यय से या प्राप्तियों से कोई लेना देना नहीं होता है। इसके और में एक और क्वेश्चन दे रखा है, यहाँ पे एक डायग्राम दे रखा है एंड इस डायग्राम के अंदर सत्रह अट्ठारह, अट्ठारह उन्नीस, उन्नीस बीस, बीस इक्कीस, बाईस तेईस प्रत्येक वर्ष के लिए जीएसटी संग्रहण में औसत मासिक वृद्धि, मतलब इस साल हमने इतना जीएसटी कलेक्ट करा था, फिर इतना कलेक्ट करा था, फिर इतना, जैसे जैसे टाइम बढ़ता जा रहा है जीएसटी की कलेक्शन बढ़ती जा रही है। पहले इतने लाख करोड़ हमने करा, फिर जीरो पॉइंट नाइन जीरो था, फिर नाइन्टी एट था, फिर एक वन पॉइंट जीरो वन करोड़ है, वन पॉइंट जीरो एट है, ऐसे बढ़ता ही जा रहा है जीएसटी कलेक्शन। मतलब टैक्स जो है लोगों, सरकार के पास टैक्स कलेक्शन जो है वो जब से जीएसटी आया है तब से भाई आ, अच्छी कलेक्शन गवर्नमेंट के पास एज अ टैक्स में देखने को मिल रही है। तो हमें क्या करना है इस क्वेश्चन के अंदर, हमें इसको एनालाइज करना है कि इसको एनालाइज करना है। और जब भी आपको एनालाइज करना होता है जीएसटी संग्रहण की प्रवृत्ति का विश्लेषण कीजिए। जब भी आपको एनालाइज करना होता है तो मेरे भाई एक बात आप ध्यान रखिएगा आपकी एक्सप्लेनेशन के अंदर वो ऊपर वाला डेटा आना चाहिए। आपको कुछ भी नहीं करना, सिर्फ आपको ये लिख देना है कि जी 2017-18 में इतना जीएसटी कलेक्शन था, ये बढ़कर फिर 0.98 हो गया, फिर अगले साल बढ़कर ये इतना हो गया, फिर अगले साल बढ़कर ये इतना हो गया, और ये जो है बढ़ता ही जा रहा है, जो कि सरकार की प्राप्तियों का जो है एक अच्छा स्रोत है। सरकार की आय में जो है हर वर्ष जो है वृद्धि देखने के लिए मिल रही है। ये सब आपको एक्सप्लेनेशन इसके अंदर लिखनी है और ये डेटा आपके पास आना चाहिए। उसके बाद डेटा आना चाहिए एक्सप्लेनेशन में। अगर डेटा एक्सप्लेनेशन में नहीं आएगा आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। जीएसटी कब लागू हुआ ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जो है बताएंगे। उसके बाद कहता है क्वेश्चन नंबर 13 में कहता है कि भाई मान लीजिए तंबाकू के सेवन पर प्रतिबंध लगा दिया जाता है, तब इस कदम से तंबाकू के सेवन पे प्रतिबंध लगा दिया कि भाई तंबाकू बैन है, सकल घरेलू उत्पाद और कल्याण पर पड़ने वाले प्रभाव का विश्लेषण कीजिए। अब तंबाकू अगर बैन है तो तंबाकू की प्रोडक्शन रुक जाएगी। तंबाकू अगर बैन है, जब कोई सेवन ही नहीं करेगा तो उससे उसकी प्रोडक्शन रुक जाएगी, वस्तुओं का कम उत्पादन होगा और मतलब जीडीपी आपकी कम हो जाएगी, ठीक है। लेकिन अब जब लोग उसका सेवन नहीं करेंगे, लोगों की हेल्थ अच्छी होगी, कल्याण बढ़ेगा, जीडीपी घटे, जीडीपी घटेगी, कल्याण बढ़ेगा। ये इसमें आपको एक्सप्लेन करना है। सरकार बाल टीकाकरण कार्य पर, पर अत्यधिक खर्च कर रही है, जीडीपी पे और लोगों के कल्याण पर इसका प्रभाव बताइए। जीडीपी भी बढ़ेगी, लोगों का कल्याण भी बढ़ेगा। सपोर्ट मटेरियल के अंदर, सपोर्ट मटेरियल के अंदर सीधा सीधा क्वेश्चन है ये, आप वहां से देख सकते हैं, प्रॉपर आंसर लिखा हुआ है। पहले वाले से जीडीपी घटेगी, कल्याण बढ़ेगा, और दूसरे वाले से दोनों बढ़ेंगे, जीडीपी भी और कल्याण भी। लोगों की हेल्थ अच्छी होती है, लोगों की प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, अच्छा वो होता है। फिक्स क्वेश्चन घर से ही लिख के लेके जा सकते हो, पहले ही बता दिया है। केंद्रीय बैंक के कार्य चार में से एक आएगा ही आएगा, मुझे बताने की जरूरत है नहीं, आएगा ही आएगा। अंतिम ऋणदाता बैंकों का बैंक, सरकार का बैंकर, भाई इसको अच्छे से कर लीजिएगा। एक अर्थव्यवस्था में निवेश व्यय जो है वो 400 करोड़ की वृद्धि होती है। डेल्टा आई दे रखा है ये आपको, डेल्टा आई 400 करोड़, जबकि सीमांत उपभोग प्रवृत्ति एमपीसी जो है वो 0.8 है। आय तथा बचत में, आय तथा बचत में होने वाली वृद्धि की गणना कीजिए। आपसे पूछ रहा है डेल्टा वाई, डेल्टा वाई आपसे पूछ रहा है, डेल्टा एस आपसे पूछ रहा है, आय और बचत की पूछ रहा है बेटा आपसे, ठीक है।
तो अगर M P C zero point eight है तो मैं पहले एम पी एस निकाल लेता हूँ। M P S zero point two हो जाएगा क्योंकि दोनों का समीशन होता है। मैं के का फॉर्मूला लगा, के का एम पी एस से निकाल के के की वैल्यू पाँच आ जाएगी। कैसे आएगी बेटा पे पाँच? अभी फॉर्मूला बताया मैंने, वन अपॉन में एम पी एस होता है, तो डेसिमल हटाएंगे, ऊपर जीरो लग जाएगा, तो ये हो जाएगा दस अपॉन में दो, ये हो गया पाँच। के की वैल्यू आ गई, तो अब मैं के का फॉर्मूला लगा देता हूँ, K is equal to delta I upon में डेल्टा वाई, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है। तो डेल्टा वाई की वैल्यू आएगी चार सौ अपॉन में पाँच, पाँच अट्ठे चालीस, अस्सी आ जाएगी बेटा डेल्टा वाई की वैल्यू, ठीक है। डेल्टा एस की वैल्यू पूछ रहा है, एम पी एस आपके पास है, तो क्या करेंगे, M P S is equal to delta S upon में delta Y, M P S zero point two है, इसको इधर ले आइए, डिवाइड में मल्टीप्लाई में कितनी आई है वैल्यू अस्सी is equal to delta S, decimal हटाएंगे जीरो आ जाएगा, एक बटा पाँच, तो ये हो जाएगा बेटा आपका अस्सी बटा पाँच is equal to delta S, पाँच एकम पाँच, पाँच छः तीस, सोलह, ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। न्यूमेरिकल क्वेश्चन मैंने सारे करा रखे हैं, प्लीज़ उसकी वीडियो देख लीजिएगा कि ये कैसे सॉल्व हो रहा है, कौन सा फॉर्मूला क्या लग रहा है। नेशनल इनकम सारी की सारी वीडियो, उत्पाद विधि, आय विधि, व्यय विधि, सारी वीडियो एक से एक क्वेश्चन टी आर जैन का अनसॉल्व सारे करा रखे हैं सारे, प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। एनडीपी एट एफसी की गणना कीजिए। तो पहले तो आपको क्वेश्चन देख के ये पता होना चाहिए ये कौन सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये जो है, ये जो है आपका उत्पाद विधि का क्वेश्चन है। तो मैं निकालता हूँ जीडीपी एट एमपी। तो सबसे पहले आ गया आपका बिक्री, बिक्री स्टॉक में परिवर्तन, अंतिम माइनस प्रारंभिक, माइनस का हंड्रेड और मध्यवर्ती लागत एक हज़ार, ठीक है जी। तो दो हज़ार में से एक हज़ार गए, पहले तो हज़ार आ गया और हज़ार में से नौ सौ आ गया। पहले तो मैंने जीडीपी एट एमपी निकाल लिया। अब कन्वर्जन कर देते हैं भाई, क्या प्लस होगा और क्या माइनस होगा, क्या प्लस होगा और क्या माइनस होगा, ये आप सिर्फ तभी कर सकते हो जब आपने मेरी वीडियो देखी हो, अदरवाइज़ आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा ये क्या हो रहा है। एफसी का एक से एक इजी मेथड मैंने बता रखा है कन्वर्जन का, नेशनल इनकम का। तो ये हो जाएगा आपका नौ सौ डेप्रिसिएशन, मूल्य ह्रास दे रखा है पचास, एनआईटी, अप्रत्यक्ष कर और आर्थिक सहायता, डेढ़ सौ में से बीस गए एक सौ तीस, एक सौ तीस, पचास तो इसमें से घटा दीजिए, आठ सौ पचास माइनस एक सौ तीस, सात सौ पचास, सात सौ बीस, सात सौ बीस आ जाएगा बेटा आपका इसका आंसर। ठीक है, एक एक क्वेश्चन मैंने इसका करा रखा है, पूरी टी आर जैन की बुक सॉल्व करा रखी है, प्लीज़ उसको अच्छे से देख लीजिए। एक ही वीडियो में तीन साढ़े तीन घंटे की उत्पाद विधि, आय विधि, व्यय विधि सब करा रखा है। उसके बाद कहता है कि हस्तांतरण भुगतान जो है वो राष्ट्रीय आय के अनुमान में शामिल नहीं किए जाने चाहिए, क्या आप इस कथन से सहमत हैं? अपने उत्तर के उसमें तक वो बताइए। तो हाँ जी, हम इसमें बिल्कुल सहमत हैं। हस्तांतरण भुगतान एक पक्षीय हस्ता-, एक पक्षीय भुगतान होते हैं और उसको राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं किया जाता। मौद्रिक आय के दिए होने पे वास्तविक आय किस प्रकार प्राप्त की जाती है, ये आपको बताना है। ये क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया है, जीडीपी अपस्वायक का फॉर्मूला होता है, जैसे प्राइस इंडेक्स का फॉर्मूला होता है, प्राइस इंडेक्स का फॉर्मूला होता है मौद्रिक जीडीपी या मौद्रिक आय कह लीजिए अपॉन में वास्तविक, मौद्रिक अपॉन में वास्तविक। तो कहता है अगर मौद्रिक आय दी हुई है तो आप वास्तविक की तुलना कैसे करेंगे? तो वास्तविक की तुलना करने के लिए आपको जो मौद्रिक वाली होती है, जो मौद्रिक वाली आय होती है, ये, ये यहाँ पे आ जाएगा और ये वहाँ चला जाएगा। ठीक है, मौद्रिक आय को कीमत, प्राइस इंडेक्स को कहते हैं कीमत सूचकांक। आपको यहाँ पे लिखना है कि मुझे जो है मौद्रिक आय को उस कीमत सूचकांक से भाग देना पड़ेगा। प्रॉपर फॉर्मूला लिख देंगे, फॉर्मूले को एक्सप्लेन कर देंगे। राष्ट्रीय आय की गणना कीजिए, इसके और में एक क्वेश्चन दे रखा है, फिर से ये दे रखा है, आय विधि का क्वेश्चन है। ठीक है, राष्ट्रीय आय की गणना कीजिए। तो राष्ट्रीय आय क्या होती है मेरे भाई, आपको पता होना चाहिए। आ, राष्ट्रीय आय को कहते हैं एनडीपी एट एफसी। ठीक है, ये कहते हैं कर्मचारियों का पारिश्रमिक 2000, प्रचालन अधिशेष, किराया, ब्याज, लाभ, तीनों को प्लस कर दीजिए। ठीक है, ग्यारह बारह, ग्यारह बारह तेरह, तेरह पचास, स्वनियोजितों की मिश्रित आय सात हज़ार। मतलब हलवा क्वेश्चन जो होता है ना, हलवा, आपको कुछ नहीं करना, NDP at FC, NDP, NDP at FC ये आ गया। क्या करना है आपको, कर्मचारियों का पारिश्रमिक, ये प्रचालन अधिशेष, ये, और मिश्रित आय, ये, ये तीनों को प्लस कर दीजिए।
दस हज़ार तीन सौ पचास, ये तो आगे बेटा घरेलू। N N P at F C को राष्ट्रीय आय कहते हैं, N D P at F C है, तो एन पी का formula D P plus N F I A ये होता है दस तीन सौ पचास plus N F I A. N F I A आपको दे रखा है बेटा को वाला, विदेशों को शुद्ध कारक आय, तो माइनस का साठ, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका दस दो सौ नब्बे, दस दो सौ नब्बे जो है आपका आंसर। ये बेटा कैसे हो रहे हैं क्वेश्चन, क्या प्लस हो रहा है क्या माइनस हो रहा है, ये आपको बेटा तभी समझ में आएगा। प्लीज़ उस वीडियो को अच्छे से देख लीजिए, तीन साढ़े तीन चार घंटे लगा के आपका काम हो जाएगा। ना मिले मेरे को कमेंट कर दीजिएगा ये क्या है, मेरे को वीडियो नहीं मिल रही है कि मेरे को वीडियो भेज दो। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, घर से लिख के लेके जा सकते हो, फिक्स है, एग्जाम में आएगा ही आएगा। मैंने कल भी चार से पाँच क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ, ये ऐसे हैं मेरे भाई, ये बिना इसके पेपर प्रिंट ही नहीं होता है, ये क्वेश्चन छपेंगे ही छपेंगे बोर्ड एग्जाम के अंदर। ना छपे तो आप मुझे बोल दीजिएगा कि भाई ये तू बोल रहा था कि ये चार पांच क्वेश्चन जो हैं ये छपेंगे ही छपेंगे, ये नहीं छपे हैं, मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद कहता है, उसके बाद कहता है महान सर्वहारा, महान सर्वहारा सांस्कृतिक क्रांति की शुरुआत जो है, आ, की शुरुआत जो है चीन में वर्ष डैश में हुई थी। महान सर्वहारा सांस्कृतिक कार्यक्रम उन्नीस सौ पिचासी में, उन्नीस सौ पैंसठ में, नाइनटीन नाइन्टी फाइव में या उन्नीस सौ या उन्नीस सौ पिचहत्तर में। तो इसका जो करेक्ट आंसर है, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है उन्नीस सौ पैंसठ में। चीन में विशेष आर्थिक जोन की स्थापना जो है वो किस वर्ष में जो है हुई थी? विशेष आर्थिक क्षेत्र की स्थापना, special economic, special economic zone, ये जो है इसको कहते हैं स्पेशल इकोनॉमिक जोन, ठीक है। आ, उसके बाद जो है, उसके बाद जो है, आ, क्या कहते हैं, यहाँ पे जो है मेरे भाई, यहाँ पे जो है आपको जो है आ, क्या कहते हैं, ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि इसका आंसर जो है क्या होगा। चीटिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है, ठीक है। ये मैं प्रीवियस प्रैक्टिस पेपर उसमें भी मैं आपको बता चुका हूँ, उसमें भी आया था स्पेशल इकोनॉमिक जोन वगैरह जो है ये क्या होते हैं। अब देखो कितना ज़बरदस्त क्वेश्चन है, कहता है जो शार्क है, आ, क्या कहते हैं, ये हमने प्रैक्टिस पेपर में भी करा था, वहाँ पे भी ये क्वेश्चन आया था, सार्क, असीन, नासा, आप, आपको अगर याद हो ब्रिक्स वगैरह, तो हम उसमें पूछा गया था कौन सा संगठन नहीं है। तो ये संगठनों के नाम, इन संगठनों की फुल फॉर्म आपको जो है पता होनी चाहिए, ठीक है, कि क्या होती है, ठीक है। तो जैसे कि सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, सबसे पहले लिखा हुआ है सार्क। तो हम यहाँ पे जो है, हम यहाँ पे जो है, जैसे कि हम यहाँ पे लिखते हैं, आ, यहाँ पे हम लिखते हैं आ, कि यहाँ पे हम लिखते हैं, इसको लिख लेते हैं, ठीक है। मेरे को वैसे पता है, मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये सारे आप जो है, ये सारे आप जो है इसको अच्छे से करिएगा। तो देखिए इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, ये होती है, ये होती है दक्षिण इसकी दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। और यहाँ पे क्या लिखी हुई है, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। तो ये तो जो है, ये तो बिल्कुल ठीक लिखी हुई है। इसी तरीके से, इसी तरीके से यहाँ पे जो है आप आ, इसकी लिख लीजिए, ठीक है, इसकी लिख लीजिए, इसकी देख लीजिए, association of south east nation, तो ये देख लीजिए क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है दक्षिण एशियाई, दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्र का संगठन, ये गलत लिखा हुआ है, ठीक है, इसकी गलत लिखी हुई है। तो मेरे भाई ये ब्रिक्स, जी ट्वेंटी, सार्क, असीन, ये सब आपको पढ़ने हैं। ये ठीक है, ये गलत है। कथन वन जो है, कथन वन जो है वो सही है, कथन टू गलत है। तो कौन सा आंसर हो जाएगा, आ, कथन वन तो ठीक है, यहाँ पे ये बेटा ये आएगा, ये यहाँ पे ये नहीं आएगा। कथन वन जो है वो सत्य है और कथन टू असत्य है, ये आएगा यहाँ पे। प्रिंटिंग मिस्टेक है थोड़ी, ठीक है, उन्होंने दोनों में वो लिख दिया। कथन वन जो है वो सत्य है और कथन टू जो है वो असत्य है, ठीक है। उसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर बीस में। क्वेश्चन नंबर बीस में कहता है कि चीन की निम्नलिखित घटनाओं को व्यवस्थित ढंग से जो है लगाइए। देखिए सबसे पहले तो ग्रेट लीप फॉरवर्ड को जो है चीन ने अडॉप्ट किया था। तीन नंबर देख लीजिए, सबसे पहले तो तीन आएगा ही आएगा। तो मेरे भाई कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि तीन तो सबसे पहले आएगा। आर्थिक सुधार उसके पहले ग्रेट लीप फॉरवर्ड है, फिर महान सर्वहारा है, विशेष आर्थिक क्षेत्र होगा शायद उसके बाद, और फिर ये मतलब पहले पे तो ग्रेट लीप फॉरवर्ड ये तीन ही है पहले पे, और पहले तीन कहाँ लिखा हुआ है, का पे लिखा हुआ है, तो बाकी ऑप्शन देखने की ज़रूरत ही नहीं है, सिर्फ का ही जो है इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो पहले जो है पहले ये आया, ठीक है, फिर महान सर्वहारा, देन आर्थिक सुधार आए 1978 में, ठीक है, आर्थिक सुधार आए 1978 में, और फिर स्पेशल इकोनॉमिक जोन की स्थापना करी चीन ने।
उसके बाद कहता है कि ग्रामीण विकास भारत के विकास की जो है एक कुंजी है। ये बात ठीक है या ये बात गलत है? तो ये बिल्कुल ठीक है, अगर विकास करना है तो ग्रा-, ग्रामीण विकास करना पड़ेगा। भारत में लगभग दो तिहाई जनसंख्या कृषि क्षेत्र पर निर्भर है, ये भी ठीक है। दोनों बातें जो हैं बिल्कुल ठीक लिखी हुई है, लेकिन रीज़न इसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं दे रहा। तो यहाँ पे जो है आपको लिखना है ये, ये इसका करेक्ट आंसर है कि भाई है तो दोनों सही, लेकिन रीज़न असर्शन की करेक्ट एक्सप्लेनेशन जो है वो नहीं दे रहा है। उसके बाद कहता है कि बाईसवें क्वेश्चन में कहता है कि ग्रामीण श्रमिक जो है भारत में मौसमी बेरोजगारी से सबसे अधिक जो है प्रभावित है। ग्रामीण श्रमिक जो हैं भारत में मौसमी बेरोजगारी से सबसे ज़्यादा प्रभावित है, तो बिल्कुल ठीक है। तो मौसमी बेरोजगारी क्या होती है पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। कृषि भी एक मौसमी व्यवसाय होता है, ठीक है। एक निश्चित समय बिंदु पर एक क्षेत्र विशेष में निवास करने वाले लोगों की संख्या जनसंख्या कहलाती है। देखो क्या कह रहा है, एक निश्चित समय बिंदु पर किसी क्षेत्र विशेष, किसी एक क्षेत्र विशेष में निवास करने वाले लोगों की संख्या, एक क्षेत्र विशेष में, पूरे देश की बात नहीं कर रहा बेटा ये। जनसंख्या का मतलब क्या होता है, एक पर्टिकुलर टाइम पे, अ, एक, एक टाइम इंटरवल के अं-, अंदर पूरे देश में कितने लोग हैं। तो उसने पूरा देश तो बोला ही नहीं, उनने तो बोला है एक क्षेत्र विशेष में, एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर एक, एक निश्चित बिंदु पे, समय के एक निश्चित बिंदु पे और एक पर्टिकुलर प्लेस पे जितने लोग रहते हैं वो जनसंख्या होती है। तो ये गलत है, ये जनसंख्या की डेफिनेशन नहीं है। कथन वन ठीक है, कथन टू असत्य है, ये हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। बहुत आराम से आपको एक एक चीज़ पढ़नी है, उसका मीनिंग समझना है, तब जाके ये क्वेश्चन जो है हो पाएंगे। उसके बाद कहता है कि कॉलम वन में दी गई घटनाओं को कॉलम दो दिए गए समय के संदर्भ में सही जोड़े का जो है क्या कर दीजिए, चयन कर दीजिए। कृषि क्षेत्र की वृद्धि दर में तीन प्रतिशत वा-, तीन प्रतिशत वार्षिक तक की गिरावट, भारत द्वारा सामाजिक बैंकिंग अपनाने का बड़ा परिवर्तन, अ, केरल में थ्रिफ्ट एवं क्रेडिट सोसाइटी की स्थापना, मार्च के अंत तक सात लाख से अधिक सेल्फ हेल्प ग्रुप का लिंक। हमें इसमें बताना है कौन सा जो है करेक्ट पेयर है। अच्छा, तो ये हमको बताना है, आ, ये हमको बताना है। तो भाई क्वेश्चन तो बड़ा तगड़ा है, डेटा का क्वेश्चन है, डेटा मुझे अभी याद नहीं आ रहा है। तो हम यहाँ पे जो है इसको देखते हैं, एक मिनट रुको ज़रा।
केरल में, केरल में फिर इसका मैं आंसर आपको बताता हूँ, ठीक है। ये मेरे को अभी डेटा याद नहीं आ रहा है, वे डेटा ध्यान से उतर रहा है, डेटा देखना पड़ेगा बेटा इसका। अच्छा, उसके बाद कहता है, उसके बाद कहता है क्वेश्चन नंबर 24 में कि वह राज्य जहाँ जोतने वाले को भूमि की नीति के प्रति वचनबद्ध होने के कारण भूमि सुधार जो है सफल रहे हैं, वो जो है आपको बताना है कि कहाँ कहाँ भूमि सुधार जो है वो सफल रहे हैं, ठीक है, ये आपको जो है बताना है, ठीक है। तो ये, ये जो है टी आर जैन के अंदर भी, सॉरी, संदीप गर्ग वाली बुक जो है उसमें भी ये सीधा सीधा जो है क्वेश्चन है कि भाई भूमि सुधार जो है कहाँ कहाँ जो है सफल रहे हैं, वो आपको जो है, वो आपको जो है बताना है, ठीक है। तो इसका आंसर आप मुझे बताइएगा, ठीक है। मैं आपको बता रहा हूँ केरल तो है ही है ही, ठीक है, केरल तो है ही है ही, इन दोनों में से कोई है, चलो मैं आपको बता रहा हूँ इन दोनों में से कोई है। अब एक तो मैंने बता दिया केरल तो है ही है ही, जहाँ पे भूमि सुधार जो है वो सफल रहे हैं, ठीक है। अब दूसरा आप और देख लीजिए कि पश्चिम बंगाल है आंध्र प्रदेश है, वो आपको बताना है कि इसका आंसर खा जो है सही होगा या घा सही होगा। केरल तो है ही है, ठीक है। तो आप ये बताइएगा केरल और आंध्र प्रदेश है या केरल या पश्चिम बंगाल है जब भूमि सुधार जो है वो सफल रहे हैं, ये आपको जो है मुझे कमेंट करके जो है बताना है। उसके बाद कहता है कि उस विकल्प का चयन कीजिए जो ब्रिटिश शासन के दौरान भारत की जनांकिकी स्थिति के संदर्भ में सही नहीं है, ये आपको बताना है। उच्च जन्म दर थी, हाँ। निम्न मृत्यु दर थी, नहीं। उच्च मृत्यु दर थी, निम्न शिशु मृत्यु दर थी, निम्न शिशु मृत्यु दर थी, नहीं, ये भी बहुत ज़्यादा थी। उच्च जीवन प्रत्याशा थी, नहीं। ये तीनों ही ऑप्शन गलत हैं, दो तीन चार ये जो हैं उसने बोला आ, कि भाई उन सभी आ, उन सभी ब्रिटिश शासन के दौरान भारत की जनांकिकी स्थिति के संदर्भ में सही नहीं है, सही नहीं है। तो उच्च जन्म दर तो, उच्च जन्म दर तो जो है वो भाई थी थी। एक मिनट, अब इसके ऑप्शन इसने क्या क्या दे रखे हैं जी, ये तो था ही था, ठीक है, ये तो था ही था। उच्च जन्म दर थी, उच्च मृत्यु दर थी, निम्न जीवन प्रत्याशा थी, ये तो था ही था, ठीक है। और ये देखिए सही नहीं है तो बेटा यहाँ पे जो है इसने ऑप्शन क्या क्या दे रखे हैं, पहले में लिखा हुआ है पहला और तीसरा, निम्न शिशु मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर भी जो है वो तो बहुत ज़्यादा थी, निम्न तो थी नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है दो, तीन और चार, यहाँ बेटा एक ऑप्शन गलत है, ये वाला जो है ना यहाँ पे दो आएगा बेटा, ठीक है, यहाँ पे जो है दो आएगा, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, ठीक है। दो, तीन और चार, ये वाला ऑप्शन जो है ठीक है, ठीक है कि यहाँ वन नहीं आएगा, वन तो बेटा ठीक है, और सब में देखो उसने वन ही लिख दिया, वन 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 वन, सब में वन ही लिख दिया, तो वन यहाँ पे वन नहीं आएगा, यहाँ पे टू आएगा बेटा, ठीक है, क्योंकि दूसरी, तीसरा और चौथा ये तीनों ही ऑप्शन जो है वो गलत लिखे हुए हैं। हाई डेथ रेट थी, हाई I am R था और लो वो था, तो ये इसका जो है करेक्ट आंसर होगा घा, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 के रिगार्डिंग। क्वेश्चन नंबर 25 के अंदर कहता है कि सही विकल्प का चयन कीजिए। 2017-18 में भारत और चीन की तुलना में पाकिस्तान की जनसंख्या की वृद्धि दर जो है वो जो है सबसे कम है। अब ये जो है बेटा ये थोड़ा डेटा का क्वेश्चन है, ठीक है, कि भाई आ, 2017-18 में पूछ रहा है भारत और चीन की तुलना में पाकिस्तान की जनसंख्या की दर जो है वो सबसे कम है, ये यहाँ पे आपसे पूछ रहा है। और कहता है चीन ने जनसंख्या नियंत्रण के लिए 1979 में एक संतान की नीति जो है अपनाई, ये तो ठीक लिखा हुआ है, रीज़न तो ठीक है, ठीक है। हमें जो है ये देखना पड़ेगा, ये डेटा आपको जो है लर्न करना पड़ेगा, जब तक आप इसको नहीं कर सकते। तो हमें थोड़ा इस, इस पे हम पहले नेट पे देखते हैं, हम यहाँ पे थोड़ा नेट पे देख लेते हैं। आ, हम यहाँ पे लिखते हैं Pakistan India and China, Pakistan and India China population, क्या क्वेश्चन पूछ रहा था वो आपसे, जनसंख्या की वृद्धि दर, population India Pakistan and China population increasing rate in 2017-18, ये देख लेते हैं बेटा, ठीक है। तो ये डेटा का क्वेश्चन है। तो यहाँ पे जो है अगर हम बात करते हैं, क्या दिखा रहा है नेट पे, दो हज़ार सत्रह अट्ठारह डेटा ऑफ पाकिस्तान वगैरह।
पॉपुलेशन ग्रोथ रेट हम यहाँ पे लिखते हैं पॉपुलेशन ग्रोथ रेट, यहाँ लिखते हैं पॉपुलेशन ग्रोथ रेट इन 17-18। तो 17-18 की बात कर रहा है ये, ठीक है जी, 17-18 की बात कर रहा है। तो data of in from the World Bank, 2017 percentage population इतना, most recent value China trend population, total population Pakistan India population growth annual population growth है, ये लिंक ही देखना पड़ेगा, एक मिनट रुको जरा। अच्छा ये यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आ रहा है पाकिस्तान की जो ग्रोथ रेट है वो थी बेटा, पाकिस्तान की तो ज़्यादा है, इंडिया की इतनी, अब पाकि चाइना की सबसे कम, तो ये गलत दे रखा है। और देखो अब ज-, ये बेटा आपको लर्न करने की भी, डेटा को लर्न करने की भी ज़रूरत नहीं है, आप, आपको अगर प्रीवियस डेटा याद होगा, ठीक है, तो भी आप बहुत आराम से ध्यान रख सकते हो। पाकिस्तान की जो पॉपुलेशन ग्रोथ है ना वो हमेशा बेटा ज़्यादा है, ठीक है। पाकिस्तान की हमेशा किसी भी साल में आप ये तो, ये तो इसने यहाँ ईयर लिख के जो है कंफ्यूज कर दिया आपको। पाकिस्तान हमेशा नंबर 1 पे रहेगा, पाकिस्तान की ग्रोथ रेट हमेशा ज़्यादा है, उसके बाद भारत आएगा और उसके बाद चाइना आएगा, ये याद रखिएगा। पाकिस्तान, इंडिया और चाइना इस तरीके से ग्रोथ रेट है। तो ये तो गलत दे रखा है और ये सही दे रखा है। अभी कथन गलत है और कारण जो है वो ठीक है जी, ठीक है। तो देख लीजिए अभी कथन गलत है और कारण सही है, गा जो है इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है जी। उसके बाद कहता है, उसके बाद कहता है कि एक व्यक्ति को नौकरी के दो प्रस्ताव मिलते हैं, दो ऑफर आते हैं उसके पास, एक मुंबई से, दूसरा चेन्नई से, ठीक है जी। दोनों अवसरों में से किसे चुनना है ये तय करने से पहले ये लागत तथा लाभ का विश्लेषण करता है। वह मानव पूंजी निर्माण के किस स्रोत पे जो है ध्यान रखता है। ये आपसे जो है मानव पूंजी निर्माण के किस स्रोत को ध्यान में रखता है। देखिए बेटा यहाँ पे बात चल रही है स्थानांतरण की। किसकी बात चल रही है इस क्वेश्चन में? माइग्रेशन की बात चल रही है, स्थानांतरण की बात चल रही है। जैसे शिक्षा पर व्यय, स्वास्थ्य पर व्यय। अब ये ऑप्शन जो है बेटा ये गलत दे रखे हैं, या प्रिंटिंग मिस्टेक है, ठीक है। इस पे ऑप्शन होना चाहिए था, इस पे ऑप्शन होना चाहिए था स्थानांतरण, ठीक है। स्थानांतरण पर व्यय, उसको जो है ध्यान में रख रहा है। जहाँ पर भी उसकी कॉस्टिंग कम होगी, लाभ ज़्यादा होगा, वहाँ पे बंदा उस ऑफर को जो है एक्सेप्ट कर लेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये वाले ऑप्शन जो है यही प्रिंट हो गए हैं ऊपर इस वाले उसमें गलती से, ठीक है। यहाँ स्थानांतरण पर वह आएगा, स्थानांतरण जो मानव पूंजी निर्माण का स्रोत है ना वो आएगा यहाँ पर। और फिक्स क्वेश्चन है, मानव पूंजी निर्माण पे क्वेश्चन आएगा ही आएगा।
ये गलती से यही क्वेश्चन यही ऑप्शन यहाँ पे प्रिंट हो गए। ग्रामीण साख के विस्तार के लिए कार्यरत सभी वित्तीय संस्थाओं के बीच समन्वय जो स्थापित करती है उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं नाबार्ड। नाबार्ड की फुल फॉर्म, नाबार्ड कब इस्टेब्लिश हुआ, नाबार्ड के फंक्शंस, ये सब आपको मेरे भाई पता होने चाहिए। उसके बाद कहता है कि लघु उद्योगों में इसमें से कौन सी चीज़ लघु उद्योगों के लिए सही नहीं है, नहीं पूछी है। लघु उद्योग जो है पूंजी गहन होते हैं और इसलिए उत्पादकता बढ़ाते हैं, ठीक है, गलत है सॉरी, क्योंकि लघु उद्योग श्रम गहन होते हैं, वहाँ पे कैपिटल नहीं, वहाँ पे लेबर लगती है। रोजगार उन्मुख होते हैं, ठीक है, स्थान में लचीलापन होता है, कम निवेश। ये तीनों ऑप्शन बेटा ठीक दे रखे हैं, पहला ऑप्शन जो है वो गलत दे रखा है। ये तीनों लघु उद्योगों की विशेषताएं लिखी हुई हैं यहाँ पे, ठीक है, पहला गलत है, तो ये जो है इसका आंसर हो जाएगा सत्ताईसवें का पहला। उसके बाद कहता है, उसके बाद कहता है विश्व व्यापार, यहाँ पे जो है बेटा आपको डब्ल्यू टी ओ क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। डब्ल्यू टी ओ के परिप्रेक्ष्य में दिए गए चित्र की व्याख्या कीजिए। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है इंडिया है, यहाँ लिखा हुआ है माई वे, यहाँ लिखा हुआ है योर वे, तो ये क्या है माई वे, आपका रास्ता, मेरा रास्ता, ये सब क्या है? जब आपको डब्ल्यू टी ओ के बारे में पता होगा कि डब्ल्यू टी ओ क्या होती है, जब कोई देश डब्ल्यू टी ओ से जुड़ता है तो उसको क्या-क्या चीज़ें फॉलो करनी पड़ती हैं, तो ही आप इस चित्र के बारे में इसको एक्सप्लेन कर पाओगे, अदरवाइज आप इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाओगे। देखिए कोई भी देश जब डब्ल्यू टी ओ से जुड़ जाता है, डब्ल्यू टी ओ एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है कि भाई जो किस पे फोकस करती है, मुक्त व्यापार पे, फ्री ट्रेड पे जो है फोकस करती है। जब कोई भी कंट्री से जुड़ती है तो वो कंट्री आयात और निर्यातों पे अपने रूल एंड रेगुलेशन नहीं लगा सकती है, उसको फिर डब्ल्यू टी ओ के अकॉर्डिंग जो है चलना पड़ता है। ये सारी की सारी रामायण कथा आपको इसके अंदर लिख के आनी है कि डब्ल्यू टी ओ क्या होता है, डब्ल्यू टी ओ के अंदर जब कोई कंट्री आ जाती है उसको क्या-क्या चीज़ें फॉलो करनी पड़ती है, उसके उद्देश्य, उसके कार्य, सब आप जो है इसके अंदर लिख के आ सकते हो। घर से लिख के लेके जा सकते हो, फिक्स क्वेश्चन है। सब्सिडी देनी चाहिए किसानों को या सब्सिडी नहीं देनी चाहिए, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बारी मैं बता चुका हूँ। भारतीय किसानों के संदर्भ में सब्सिडी के महत्व पर प्रकाश डालिए। हमें यहाँ पे बताना है कि सब्सिडी क्यों देनी चाहिए, क्या फ़ायदा होता है सब्सिडी देने से किसानों को, ठीक है। लघु और कुटीर उद्योग अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। यहाँ पे बेटा आपको लघु और कुटीर उद्योगों का महत्व आपको बताना है। सपोर्ट मटेरियल में सीधा सीधा इसका महत्व लिखा हुआ है, ऊपर से भी आप लिख सकते हो, ऊपर वहीं से तीन महत्व आपको ऊपर से मिल जाएंगे। श्रम ज्ञान होते हैं, रोजगार परक होते हैं, कम निवेश की ज़रूरत होती है, स्थान में लचीलापन होता है। तो ये तो आप समझ लीजिए फ्री के नंबर हैं, तीन नंबर का क्वेश्चन है और तीनों के तीनों ये लिखे हुए हैं, यहाँ से ये भी उतार दोगे, इसको एक्सप्लेन कर दोगे तो भी आपको जो है नंबर मिल जाएंगे।
उसके बाद कहता है कि तीसवें क्वेश्चन में कहता है कि निम्नलिखित आंकड़े दिए हुए हैं, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों का प्रतिशत दे रखा है तीनों देशों का, कुपोषित बच्चों का प्रतिशत दे रखा है। फिर वही होता है कि इस पे तीनों देशों के इस पे टिप्पणी करनी है। तो आपको जब टिप्पणी करनी है, विश्लेषण करना है, तो आपका ये डेटा आना चाहिए मेरे भाई। जैसे भारत में गरीबी रेखा से सैंतीस परसेंट लोग रहते हैं, चीन में बत्तीस हैं, पाकिस्तान में इतने हैं, तो आपको इसकी एक्सप्लेनेशन देनी है। एक दूसरे, एक दूसरे के साथ देशों का कंपैरिजन करना है, सेम ऐसे इधर एक्सप्लेनेशन में डेटा आना चाहिए। और चीन और पाकिस्तान में कुपोषित बच्चों के प्रतिशत पर टिप्पणी कीजिए। सबसे सिर्फ चीन और पाकिस्तान की बात कर रहा है इन दोनों में, कि चीन में तो सिर्फ नाइन परसेंट बच्चे कुपोषित है, पाकिस्तान में इतने ज़्यादा है, तो ऐसा क्यों है, ये आपको इसके अंदर बताना है। आप ये भी लिख सकते हो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा कुपोषित बच्चे हैं, चीन में कम है, ये सब आप लिख सकते हो। उसके बाद कहता है, उसके बाद कहता है अंग्रेज़ों के चार सकारात्मक प्रभाव बताइए, तो कुछ भी लिख सकते हो, सपोर्ट मटेरियल में भी है, टी आर जैन में भी है, हलवा क्वेश्चन है। नकारात्मक तो हर कोई बता देता है, लेकिन यहाँ सकारात्मक बताने हैं। रेल का आगमन आप लिख दीजिएगा सबसे पहले, ठीक है। कृषि का व्यवसायीकरण लिख दीजिएगा, अंग्रेज़ों ने ही हमको सिखाया है, ठीक है। एंड कई सारी चीज़ें हैं इसके अंदर, बंदरगाह वगैरह बनवाए, सड़कें बनवाई, ठीक है। अब वो हम ही तो यूज़ कर रहे हैं और कौन कर रहा है। मौद्रिक मॉनेटरी उसको लेकर आई, ये सब हमारे अंग्रेज़ों की वो है। औपनिवेशिक काल के दौरान आर्थिक अपवाह पर प्रकाश डालिए। तो अब ये क्या दिक्कत है भाई, आर्थिक अपवाह, ये आप मुझे जो है कमेंट करके बताएंगे, देखता हूँ कौन है और कौन बच्चा जो है इसका आंसर बता पाएगा, ये किस चैप्टर का क्वेश्चन है, ठीक है। देखते हैं हम भी। ग्रामीण विकास के संदर्भ में ऋण की उपलब्धता के महत्व पर प्रकाश डालिए। यहाँ पे आपको महत्व बताना है, क्या, ऋण की उपलब्धता, लोन की अवेलेबिलिटी पे, मतलब कि अगर किसानों को लोन जितना आसानी से देंगे तो क्या होगा, मुश्किल से मिलता है तो क्या होगा, ये सारी चीज़ें बतानी है। इसके संस्थागत स्रोत, गैर संस्थागत स्रोत, ये सब आपको पता होने चाहिए। ग्रामीण क्षेत्र के अंदर लोन कैसे कैसे मिलता है, ठीक है। संस्थागत कौन कौन से होते हैं, गैर संस्थागत कौन कौन से होते हैं, किसके क्या फ़ायदे हैं, किसके क्या नुकसान है, ये आपको यहाँ लिखना है। ये क्वेश्चन आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, किस चैप्टर का क्वेश्चन है। भारत में पर्यावरण की चिंताओं को दूर करने के लिए भारत में प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के कार्य को समझाइए। तो जैसे हर देश का एक बैंक होता है, केंद्रीय बैंक, ऐसे ही हर देश के अंतर, अंदर एक प्रदूषण को कंट्रोल करने के लिए एक बोर्ड होता है, उसके काम क्या होते हैं वो आपको बताना है। टी आर जैन में सीधा सीधा है, आप लिख सकते हैं। नहीं आता ये क्वेश्चन, भारत के कृषि के पिछड़ेपन के कोई तीन कारण बताइए। हलवा क्वेश्चन है, इतने कुछ भी लिख सकते हो आप, कृषि के पिछड़ेपन के कारण, ठीक है।
अच्छा, लास्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि ये क्वेश्चन दे रखा है, आपको आता है तो ठीक है, वरना ऊपर से लिख के देखें। स्वर्ण क्रांति शब्द हरित क्रांति से किस प्रकार भिन्न है बताइए। हरित क्रांति किस चीज़ के ऊपर फोकस करता है और स्वर्ण क्रांति किस चीज़ के ऊपर फोकस करता है, ये आपको पता होना चाहिए। ये सब, इन सब चीज़ों के ऊपर स्वर्ण क्रांति, स्वर्ण क्रांति फोकस करता है, हरित क्रांति फसलों पे, हरित क्रांति किसके फोकस करता है वो आपको पता होना चाहिए। स्वर्ण फोकस करता है ये बागवानी के ऊपर, ठीक है। रोजगार के वैकल्पिक स्रोत के रूप में बागवानी किस प्रकार किसानों की आर्थिक स्थिति में सुधार करती है, तो इसका आंसर आप यहाँ से पूरा का पूरा लिख दोगे। ये, ये पूरा, ये यहाँ पूरा सब लिखा हुआ है कि बागवानी से लोगों की कैसे आय, इनकी आय में वृद्धि होती है, लोग अपनी कैसे से जीविका वगैरह जो है चलाते हैं, ये पूरा का पूरा आप लिख दोगे। ये जो पैराग्राफ वाले क्वेश्चन है आपके लिए भाई फ्री के नंबर है, मैं आपको पहले भी, मैं आपको पहले भी जो है बता चुका हूँ। ये आपका पूरा का पूरा हो गया। आपको इसमें क्या-क्या बताना है, एक तो ये क्वेश्चन आप मुझे बताओगे किस चैप्टर का है, आपको सिर्फ ये बताना है किस चैप्टर का क्वेश्चन है, ठीक है। और ये यार देख लीजिएगा, ये मुझे अभी डेटा याद नहीं आ रहा है इसका, ठीक है, पूरा देखना पड़ेगा। ये वाला क्वेश्चन 23 जो क्वेश्चन है, अगर आपको पता चले तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि इसका आंसर जो है क्या होगा। मतलब इसे बताना है कि क्या ये चीज़ ठीक है, क्या ये चीज़ ठीक है, क्या ये चीज़ ठीक है, इसमें से एक ऑप्शन बताना है कौन सा ऑप्शन जो है, कौन सा ऑप्शन जो है वो करेक्ट है, ठीक है। मुझे अभी ये डेटा सारा अभी याद नहीं आ रहा बिल्कुल भी। ये आपको बताना है कि ये करेक्ट, मतलब कि आप देखना इसकी स्थापना क्या उन्नीस सौ पचानवे में हुई है, ठीक है, क्या भारत ने बैंकिंग परिवर्तन इसमें अपनाया था, ये आपको बताना है, ठीक है। मेरे ख्याल से कृषि क्षेत्र की वृद्धि दर में तीन प्रतिशत की वार्षिक गिरावट उन्नीस सौ पचानवे, चलो देख लीजिएगा आप इसका क्या है, मुझे अभी इसका डेटा याद नहीं आ रहा है, ठीक है। ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। और एक मैंने आपसे क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा था, एक मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था ये चीन में विशेष आर्थिक जोन की स्थापना जो है कब हुई थी, ये, ये आपको बताना है भाई, आपको कमेंट करनी है, ठीक है, तभी तो मुझे पता चलेगा आपको कुछ पता है, कुछ पढ़ रहे हो आप, नहीं पढ़ रहे हो, आपको कुछ समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा। आप मुझे कमेंट करके इनके आंसर जो है ज़रूर बताएंगे, ठीक है जी। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए have a good day, bye bye, take care.